आज की बैग बनाने के लिए हमने ये पुरानी पैंट ली है, थ्री फोर्थ पैंट है और यहाँ से दोनों साइड से हमने इसकी सिलाई निकाल दी है। और इससे पहले भी हमने दो पैंट के बैग बनाए थे, लेकिन हमने यहाँ से यहाँ तक का ये फैब्रिक लिया था, लेकिन इस बार हम ये ऊपर की साइड ले लेंगे। इसके लिए हम ये नीचे का पॉकेट पहले निकाल देते हैं। ऐसे हमने ऊपर की साइड से ऐसे मार्क करके रखा है, इसके ऊपर हम कटिंग करें। ऐसे हमने ये दो पीसेस कटिंग किए हैं और इसके पीछे हम ये रबर शीट चारों साइड से सिलाई करके जोड़ेंगे। ऐसे हमने रबर शीट के साथ साथ ये दो अस्तर के पीसेस कटिंग किए हैं। एक इसके पीछे हम जोड़ेंगे और ये इसके पीछे हम जोड़ेंगे। ये रबर शीट हमें बीच में रखना है और ऐसे हम चारों साइड से सिलाई करेंगे। ऐसे हमने ये अस्तर के साथ रबर शीट इसके साथ जॉइन की है। इसके बाद हम ऊपर की साइड में ऐसे यहाँ यहाँ और इसके ऊपर की साइड में शेप दे देंगे। आप हाथ से भी शेप दे सकते हैं। मैंने ये ऐसे कुछ राउंड चीज़ ली है, देखिए ऐसे, और इसके ऊपर हम कटिंग करेंगे। ऐसे हमने ये ऊपर से शेप दिया है और यहाँ यहाँ पर। इसके बाद हम दो जिप जॉइन करने के लिए पीस कटिंग करेंगे, जो बचा हुआ फैब्रिक है उसमें से। देखो हमने ये दो फैब्रिक के पीसेस लिए हैं और दो अस्तर के पीसेस। यहाँ ये पीस के साथ आप रबर शीट भी जोड़ सकते हैं। इसका मेजरमेंट है चार इंच बाय सत्रह इंच इसकी। ये दो पीसेस और दो अस्तर के पीसेस लिए हैं। अस्तर के लिए हमने शर्ट पीस लिया है और ये zipper सत्रह इंच इसकी हमने ली है। ये फैब्रिक की सीधी साइड के ऊपर जिप की सीधी साइड हम ऐसे रखेंगे और इसके बैक साइड में ये अस्तर की सीधी साइड। आप आपके पास जो फैब्रिक है उसकी भी आप ऐसे बैग बना सकते हैं। सिलाई करेंगे। यहाँ से हमने सिलाई की, इसके बाद ये अस्तर और फैब्रिक हम ऐसे साथ में बैक साइड में करेंगे। यहाँ हम टॉप स्टिच करेंगे और यहाँ से यहाँ तक हम जोड़ देंगे। ऐसे हमने ये पीस बनाया है। इसके बाद ये दूसरा पीस जोड़ने के लिए हम ये सीधी साइड इसके ऊपर रखेंगे जिप की दूसरी साइड में और बैक साइड में ये अस्तर का पीस सिलाई करेंगे। इसके बाद ऊपर की साइड में करके टॉप स्टिच करेंगे।
ये दोनों पीस जोड़ने के बाद हमने दोनों साइड से एक एक रनर डाला है। इसके बाद ये हमने एक पीस लिया है। इसका मेजरमेंट है three inch by six inch, तीन इंच बाय छः इंच का एक पीस लिया है। इसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे दोनों साइड से, यहाँ से हम फोल्ड करेंगे और दोनों साइड से हम सिलाई करेंगे। ये एक स्ट्रिप बनने के बाद हम इसको सेंटर से कट करेंगे और इसके दो पीस बनाएंगे। यहाँ आप दो पीस भी सेपरेट बना सकते हैं। एक पीस हम लेंगे, ऐसे में फोल्ड करना है। यहाँ जिप के सेंटर में हम इसके ऊपर ऐसे सिलाई करेंगे। ये फोल्ड की हुई साइड ये साइड में रखना है ऐसे, और ये दूसरा पीस हम ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ जोड़ेंगे। ये पैंट का इतना ही पीस बचा है तो हमने ये तैयार बेल्ट लिए हैं। यहाँ आप आपके पास अगर फैब्रिक बड़ा है तो फैब्रिक के बेल्ट भी बना सकते हैं। यहाँ हमने 25 इंचेस के ये दो बेल्ट लिए हैं और इसके बाद यहाँ से हमने वन इंच का मार्क किया, यहाँ से वन इंच का मार्क किया, यहाँ से वन इंच और यहाँ से वन इंच का, ऐसे हमने दो लाइन ड्रॉ किए हैं। और ये मार्किंग के बाहर हम ये बेल्ट जोड़ेंगे यहाँ तक। यहाँ हमने सिक्स इंचेस का मार्क किया है, यहाँ से यहाँ से हमने सिक्स इंच का मार्क किया है, यहाँ से भी हमने सिक्स इंच का मार्क किया है, यहाँ यहाँ से सिक्स इंच, यहाँ से सिक्स इंच। और ये बेल्ट हम इसे जोड़ेंगे। ये जो वन इंच का मार्क है वहाँ से सिक्स इंच तक हम ऐसे बेल्ट जोड़ेंगे ऐसे। इसके बाद ये साइड हम ऐसे जोड़ेंगे सिक्स इंच तक, ऐसे ही ये दूसरा बेल्ट जोड़ेंगे। इसके बाद हमने ये दो पीसेस लिए हैं, सात इंच बाय आठ इंच, सात इंच इसकी हाइट है। ऐसे हमने ये दो पीसेस लिए हैं, ये हम ऐसे, और इसके साथ हमने रबर शीट और अस्तर का पीस चारों साइड से सिलाई करके अटैच किया है। यहाँ हम ये पीस ऐसे जोड़ेंगे, दूसरा पीस यहाँ जोड़ेंगे। यहाँ हमने ये फोल्ड करके सेंटर का मार्क करके रखा है दोनों साइड में। ऐसे ये सिलाई होने के बाद यहाँ आप पाइपिंग करके भी ऐसे साइड में टॉप स्टिच कर सकते हैं। ये सिलाई हम यहाँ ये साइड में लेंगे और यहाँ हम टॉप स्टिच करेंगे। यहाँ आप पाइपिंग करके भी इसे ऊपर से सिलाई कर सकते हैं। ऐसे टॉप स्टिच होने के बाद हम इसे फोल्ड करके यहाँ सेंटर का मार्क करेंगे। ऐसे ही यहाँ पर भी इसे फोल्ड करके सेंटर का हम मार्क करेंगे। इसके बाद हम ये दो पीस लेंगे। ऊपर की साइड में हमने शेप दिया है, यहाँ ऐसे ही है, तो नीचे की साइड हम ऐसे दोनों को सीधी साइड एक के ऊपर एक रखेंगे। जो शेप की साइड है ऊपर की साइड में आएगी और यहाँ हम जोड़ देंगे।
यहाँ हम एक सिलाई, ये सिलाई एक साइड में रखेंगे। यहाँ आप पाइपिंग करके भी उसके ऊपर सिलाई कर सकते हैं। यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। ऐसे हमने यहाँ जॉइन किया और ये जोड़ने के बाद हमें पहले देखना है कि ये सही तरीके से जॉइंट होता है या बड़ा हो जाएगा। यहाँ पर हमें इसे फोल्ड करके सेंटर का हमें मार्क करना है और ये होने के बाद ये मार्क और ये मार्क हम इसे जोड़ेंगे और ये मार्क और ये मार्क हम यहाँ से जोड़ेंगे। इसे हम पहले क्लिप से जोड़ेंगे। यहाँ हमने आप देख सकते हैं, ऐसे हमने यहाँ से ऐसे जॉइन किया, आप देख सकते हैं इतना एक इंच जितना ये पीस एक्स्ट्रा हुआ है। तो हम पहले ये कटिंग करेंगे। ऐसे हम यहाँ से एक इंच, यहाँ से एक इंच और यहाँ से एक इंच हमें पहले कटिंग करना है। या आप देखकर कर सकते हैं। देखो ये हमें दोनों साइड से पहले हम एक एक इंच इसे कटिंग करेंगे दोनों साइड से। और ये कटिंग होने के बाद हमें यहाँ से ये हम जोड़ देंगे। फिर से हमें सेंटर का मार्क करना है, यहाँ से हम इसे जोड़ेंगे। ऐसे हमने क्लिप से जॉइन किया है। आप देख सकते हैं एक एक इंच कटिंग करने के बाद यहाँ एकदम अच्छे से फिटिंग से बैक जॉइंट हो गई है। देखिए यहाँ आप देख सकते हैं। और इसके ऊपर हम सिलाई करेंगे। ऐसे ये दोनों साइड से सिलाई की है और इसके ऊपर आप पाइपिंग भी कर सकते हैं। ऐसे अस्तर की पाइपिंग कर सकते हैं या तैयार पाइपिंग मिलते हैं वो भी कर सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ से सीधी साइड करेंगे। देखो ये सीधी साइड करने के बाद ये बैग ऐसे दिखेगी, बहुत सुंदर दिख रही है। और ये आप एक दिन के कपड़े भी इसमें लेके जा सकते हैं। देखिए इतनी बड़ी स्पेस है। और ये साइड से जो पैंट के पॉकेट्स थे वो हमने ऐसे ही रखे थे, इसे दोनों साइड से।